नमस्कार साथियों, BICE E-LEARNING प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज अपन टॉपिक लेके आए हैं कथन एवं कार्यवाही। कथन एवं कार्यवाही, ध्यान दीजिए दोस्तों, कथन एवं कार्यवाही के अंदर आपको एक स्टेटमेंट दिया जाएगा, कथन दिया जाएगा और उसके बाद या तो दो या तीन कार्यवाही दी जाएगी। आप यूँ समझ लीजिए आप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो, डीएम हो, क्या हो, डीएम हो, और आपको क्या कार्यवाही करनी चाहिए उस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ये आपको यहाँ से देखना है। तो आपको किस निजी फायदे की यहाँ बात नहीं करनी है, आपको ओवरऑल सबके लिए जो अच्छा हो, जो कौन सी कार्यवाही वास्तविक रूप से करनी चाहिए वो आपको इसमें खोजनी। तो देखिए आगे चलते हैं, statement and course of actions, कार्यवाही। तो देखिए course of actions, course of action के गुण क्या-क्या होने चाहिए, यानी जो भी कार्यवाही होगी उस कार्यवाही के क्या-क्या गुण होने चाहिए उसको अपन ध्यान से देखते हैं। तो पहला देखिए, समस्या को खत्म करे या कम कर दे, यानी आपको ऐसी कार्यवाही करनी है जिससे या तो समस्या खत्म हो जाए, पूरी समस्या ही खत्म हो जाए, या फिर अगर पूरी एक साथ खत्म नहीं हो तो आप ऐसी कार्यवाही भी कर सकते हो जिससे क्या हो, समस्या थोड़ी सी कम हो जाए। अगला देखिए, एक तो ये हो गया। दूसरा, उपाय या कार्यवाही को अमल में लाना संभव हो। ऐसा नहीं आप ऐसी कार्यवाही कर दो जो पॉसिबल ही नहीं हो, यानी जिसको वास्तविक रूप से अमल में लाना पॉसिबल नहीं हो, संभव नहीं हो, ऐसी कार्यवाही भाइयों मत करना। तो देखिए, जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे ले लूं, जैसे अपना पड़ोसी देश पाकिस्तान। अब पाकिस्तान छोटी-मोटी हरकतें भारत को परेशान करने के लिए करता रहता है और भारत का एक शत्रु देश भी कहलाता है। तो उसने छोटा सा कोई आक्रमण कर दिया या फिर कोई मुठभेड़ हो गई सैनिकों के मध्य, तो आप अगर आपको कहा जाए इसके ऊपर क्या कार्यवाही करनी चाहिए, आप कहोगे कि सर पाकिस्तान के ऊपर परमाणु बम डाल दो, पूरा ही पूरा पाकिस्तान उड़ा दो। अब आपने ये कार्यवाही करी, पॉसिबल तो है, पॉसिबल तो है, लेकिन क्या ये वास्तव में अमल में लाने योग्य है? जी नहीं। इससे अलग भी कई उपाय है जिसको अपन करके इस समस्या को खत्म किया जा सकता है। तो आपको उचित कार्यवाही करनी। तो ये दो पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। पहला, समस्या को खत्म कर दे या ऐसी कार्यवाही करे जो समस्या को थोड़ा सा कम कर दे। दूसरा, उपाय या कार्यवाही को अमल में लाना संभव हो, ऐसा नहीं आप ऐसी बात बताओ जिसको लाना पॉसिबल ही नहीं हो अमल में, तो ऐसी कार्यवाही मत करना। तीसरा उपाय, उपाय या कार्यवाही ऐसी ना हो कि एक नई समस्या उत्पन्न हो जाए, यानी आपको ऐसी कार्यवाही करनी है जिससे ये समस्या खत्म हो, साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है क्या कि कोई नई समस्या, इससे बड़ी नई समस्या तो उत्पन्न नहीं हो रही। अब नई समस्या कैसे? आप देखिए भारत के अंदर, भारत के अंदर जैसे इनकम टैक्स लगता है, आयकर। अब आप कहोगे कि सर हम आयकर इनकम टैक्स को कई लोग चोरी करते, तो इनकम टैक्स को हम क्या करें, इसको कार्रवाई, इस चोरी को रोकने के लिए क्या किया जाए, तो इस इनकम टैक्स को बंद कर दो। अब आपने कार्रवाई करी, ये लाना पॉसिबल भी है, अमल भी किया जा सकता है, लेकिन ये ध्यान देखिए अब वो कुछ चोरी रोकने के लिए दूसरे उपाय भी तो आप कर सकते हो। अब इनकम टैक्स आप बंद करवा दोगे तो भारत का राजस्व कितना बड़ा इनकम टैक्स से प्राप्त होता है, वो सारा का सारा रुक जाएगा। तो एक छोटा सा उपाय के लिए एक नई समस्या खत्म हो जाएगी, राजस्व बहुत घट जाएगा भारत का। तो आप ऐसा नहीं कर सकते। ये तीन बातें आपने पढ़ ली। चौथी बात क्या, फेयर प्ले होनी चाहिए, यानी आपकी जो भी कार्यवाही हो वो फेयर प्ले होनी चाहिए, भेदभाव रहित होनी चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देख लें, आपको कोई एक अधिकारी बना दिया, आपको कार्यवाही करने के लिए कहा गया, आप किसी एक संगठन से जुड़े हुए हो सकते हो, आप किसी एक धर्म से जुड़े हुए हो सकते हो, माना कि आप जैसे एक हिंदू हो, तो ऐसे नहीं हिंदुओं की पक्षपात करके मुस्लिम, मुस्लिम बंधु जितने भी हैं उनके विरोध में कुछ कार्रवाई कर दो, ऐसा भी नहीं करना। या आप कोई मुस्लिम बंधु हो और आप मुस्लिम बंधुओं की पक्षपात करके हिंदू बंधुओं पर क्या कर दो, कोई विरोधाभास वाली कार्रवाई कर दो, ऐसा भी आपको नहीं करना। या फिर आप किसी एक संगठन के हो और आप कार्रवाई कर रहे हो, किसी दूसरे संगठन को नुकसान पहुंचा दो, ऐसा भी आपको नहीं करना। एकदम फेयर प्ले होनी चाहिए, भेदभाव रहित होनी चाहिए। अगली बात, बैलेंस्ड होनी चाहिए, यानी जैसी समस्या है वैसी कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि समस्या तो आपकी बहुत छोटी सी है और उसके लिए कार्रवाई आप बहुत बड़ी कर रहे हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बता दूं, आपको कहा गया कि किसी एक शहर में 16 साल के बच्चे ने क्या कर दिया, 16 साल के बच्चे ने कोई गुंडागर्दी कर दी। अब आप कहोगे कि उस 16 साल के जितने भी सिटी के अंदर, शहर के अंदर जितने भी 16 साल के बच्चे, सबको उठा के जेल में डाल दो। इसका भी एग्जाम्पल हो गया, अमल में लाना पॉसिबल ही नहीं है। दूसरी बात ये भी हो गई, बैलेंस नहीं है, समस्या तो बहुत छोटी सी, उपाय आप बहुत बड़ा कर रहे हो। या फिर ऐसा हो जाए अनबैलेंस नहीं होना चाहिए, यानी आपकी समस्या तो बहुत बड़ी है, आप उपाय केवल छोटा कर रहे हो। यानी आपको अगर जैसे आ, कोई एग्जाम्पल के तौर पर ऐसा करना मत, एग्जाम्पल के तौर पे बता दूं, जैसे किसी मच्छर को मारना है और आप कहोगे कि सर मैं तलवार लेके आ गया। अब देखिए समस्या तो बहुत छोटी और आप तलवार लेके आ गए, यानी उपाय बहुत बड़ा जिसकी कोई जरूरत भी नहीं, तो ऐसी कार्रवाई भी नहीं करोगे आप, बैलेंस्ड होनी चाहिए, यानी जैसी समस्या उसके अकॉर्डिंग कार्यवाही। ये पांच चीजें हो गई। छठा, विरोधाभास की स्थिति में देश का फायदा सर्वोच्च होना चाहिए। जी हाँ, ध्यान रखिए, जब एक तरफ तो देश की बात आए और दूसरे तरफ आपके किसी एक छोटे से समाज की बात आ जाए, या किसी एक स्टेट की बात हो, या स्टेट के सामने किसी एक डिस्ट्रिक्ट की बात हो, एक जिले की बात हो, जिले के सामने एक गांव की बात हो, मेरे कहने का मतलब है जब आपके सामने दो पक्ष हो, एक पक्ष तो देश का फायदा हो रहा हो और एक किसी छोटे से संगठन बात ली जाए, तो यहां पर आपको फायदा किसका सोचना है, आपको देशभक्ति यहाँ पे दिखानी है। तो इस प्रकार से आप कार्रवाई करोगे। ठीक है भाइयों, आपको समझ में आ रहा होगा। ये बहुत ही सिंपल चीजें हैं, केवल थोड़ी सी आप ध्यान रखोगे तो आपके ये जितने भी सवाल है बहुत ही आसानी से हो पाएंगे। हाँ, most and important, properly related होनी चाहिए कार्रवाई। ऐसा नहीं कि जो आपकी समस्या तो अलग है और आप कार्रवाई उसके ऊपर अलग कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी कार्रवाई करो उस समस्या से क्या होनी चाहिए, रिलेटेड होनी चाहिए, प्रॉपरली रिलेटेड, उससे संबंधित होनी चाहिए, आप उससे अलग कार्यवाही मत करना। तो ये कुछ चीजें थी जो आपने पढ़ी और आपने इनको समझा और समझ में भी आ गई होगी ये सारी बातें। तो इनको अगर ध्यान रखते हुए इस प्रकार के सवाल करोगे कथन एवं कार्यवाही के, तो पूर्व विश्वास है, पूर्ण विश्वास है कि आप हर एक सवाल आसानी से कर सकते हो। देखिए अपन थोड़ा सा प्रैक्टिस भी कर लेते हैं। जैसे आपके सामने ये रहा सवाल, सवाल क्या है, कथन आपको कह रहा है कि एक कंपनी में एक कर्मचारी ड्यूटी के समय सोता पाया गया। ध्यान दीजिए, आपको कथन में कहा गया है एक कंपनी है उसमें एक कर्मचारी ड्यूटी के समय सोता पाया गया। अब आप यूं समझ लीजिए आप उस कंपनी के हेड हो, अब आप क्या कार्यवाही करो, चेक करें यहां से। देखिए पहली कार्यवाही वो कह रहा है उसको तुरंत बर्खास्त कर देना चाहिए। आप यूँ समझ लीजिए ये रियल लाइफ है, इसको आप रियल लाइफ से जोड़ लीजिए। हाँ, कथन निष्कर्ष, कथन तर्क, कथन पूर्वानुमान, उसके अंदर मैं मना करता था कि रियल लाइफ से मत जोड़िए। यहाँ पे मैं कह रहा हूं कार्यवाही हमेशा करोगे तो आप रियल लाइफ से, वास्तव में ऐसा होता है उस रियल लाइफ से जोड़ के फिर कार्यवाही का उत्तर देना। देखिए उसको तुरंत बर्खास्त कर देना चाहिए। क्या पता उसके ऐसी कोई प्रॉब्लम हो, तो मुसीबत हो, या उसके पेट दर्द कर रहा हो वगैरह, या सिर दर्द कर रहा हो, ऐसी कोई और भी बात हो सकती है जो उसको प्रॉब्लम हो, इस वजह से वो सो गया हो, तो उसको तुरंत बर्खास्त कर देना चाहिए। ऐसा होता है क्या रियल लाइफ में? आप यूं समझ लीजिए आप किसी कंपनी के हेड हो और उसमें आपका एक कर्मचारी आपने चेक किया, वो सोता हुआ पाया गया, आप सीधा उसको बर्खास्त कर दोगे? जी नहीं, आप ऐसा नहीं करोगे। आप हार्ड डिसीजन नहीं लोगे, हार्ड कार्यवाही कभी नहीं करनी, एक एकदम विनम्रता पूर्वक कार्यवाही करोगे। अब देखिए ऐसा तो आप करोगे नहीं कि उसको बर्खास्त कर दो, तो ये कार्यवाही ठीक नहीं मानी जाएगी। अब कठोरता के साथ कार्यवाही नहीं कर सकते। दूसरी, उसकी नींद में कोई बाधा नहीं डालनी चाहिए, यानी वो सो रहा है तो उसको सोने दो, आप उसका बिल्कुल डिस्टर्ब भी नहीं करोगे, यानी उसकी नींद में कोई बाधा नहीं डालोगे। ऐसा करोगे? जी नहीं, ये भी गलत है। आपकी कंपनी का यहाँ नुकसान हो रहा है और आप उसकी नींद में कोई बाधा भी नहीं डालोगे, ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है आप उसको जगाकर पूछिए क्या दिक्कत है, अगर कोई दिक्कत है तो उसका सोल्व आउट कीजिए। तो इस प्रकार से ये भी कार्यवाही गलत है कि आप उसको उसकी नींद में बाधा नहीं डालोगे, ये भी एक गलत कार्यवाही है। तो आपका आंसर क्या होगा? पहली व दूसरी दोनों कार्यवाही, दोनों कार्यवाही कथन का, दिए गए कथन का अनुसरण करती है। ये आप कह सकते हो अनुसरण नहीं करती है, अनुसरण नहीं करती है, यानी एक भी कार्यवाही अनुसरण नहीं करती है। ये आपका उत्तर हो जाएगा। क्या होगा? पहली और दूसरी दोनों की दोनों कार्यवाही, बहुत पहली और दूसरी दोनों कार्यवाही कथन का अनुसरण नहीं करती है, न तो पहली और न ही दूसरी। फिर चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपका ये रहा। अगला सवाल आपको कह रहा है।
देखिए पढ़िए, कथन कह रहा है पिछली रात दो स्थानीय युवा क्लबों के बीच, दो स्थानीय युवा क्लब थे, उन दोनों के बीच हुए झगड़े के बाद अगले दिन, यानी पहले दिन झगड़ा हुआ, उसके अगले दिन के दौरान पत्थरबाजी और वाहनों को नुकसान पहुंचाने की छिटपुट घटनाएं हुई, बहुत ही मामूली सी छिटपुट घटनाएं हुई, ये कथन कहा गया। अब आप यूं समझ लीजिए, आप डीएमओ, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो एक जिले के, और आपको अब ये कार्रवाई करनी कि दो स्थानीय युवा क्लब थे, उनके बीच में मामूली सा कोई झगड़ा हो गया और उसके अगले दिन कोई पत्थरबाजी हुई और वाहनों को नुकसान पहुंचाने की छिटपुट घटनाएं हुई, छोटी मोटी कोई घटना हो गई। अब आप कार्रवाई क्या करोगे? पहली कार्रवाई ध्यान से देखिए, स्थानीय पुलिस प्रशासन को उन सबको गिरफ्तार कर लेना चाहिए, सबको, वहां जितने भी थे उन सबको गिरफ्तार करना, कर लेना चाहिए जो ऐसा काम करते हुए पकड़े गए। मैंने आपको कहा था जितनी भी कार्रवाई हो रियल लाइफ से जोड़ के देखना। अब देखिए वहां जैसे सौ जने थे, आप उन सौ लोगों को एक साथ पकड़ के, आपने देखा होगा भारत के अंदर रियल लाइफ में ऐसी कई घटनाएं हुई, पत्थरबाजी हुई, वहां जितने भी जो थे लोग उन सभी को पकड़ के जेल में डाल दिया। सभी के ऊपर कार्रवाई करना संभव है एक साथ? जैसे वहां सौ से हो सकता है पांच सौ लोग थे, तो पांच सौ लोगों को एक साथ पकड़ के उन पे कार्रवाई संभव है कि नहीं? तो रियल लाइफ में अपन देखेंगे तो ऐसा नहीं होता। उसने कहा ना छिटपुट घटनाएं हुई, छिटपुट घटनाएं आप देखते होंगे आपके शहर में, आपके गांव में रोज होती है, उसमें से कितनों को पकड़ के ले जाकर और ऐसे गिरफ्तार किया पुलिस ने, तो ऐसा आप नहीं देखते वास्तविक जिंदगी में। तो उसी तरह इसका भी कार्रवाई को आपको चेक करना है। सेकंड कार्रवाई क्या कहती है? स्थिति को नियंत्रित करने के लिए स्थानीय पुलिस प्रशासन को इलाके के दोनों क्लबों के पदाधिकारियों को, दोनों क्लब जिनका झगड़ा हुआ आपस में, उन दोनों के पदाधिकारियों को, पदाधिकारियों की एक बैठक बुलानी चाहिए। बिल्कुल सही, यानी दोनों के बीच में झगड़ा हुआ और जब पुलिस प्रशासन के पास में यह बात चली गई स्थानीय पुलिस के पास, तो स्थानीय पुलिस क्या करेगी? उन दोनों क्लबों के पदाधिकारियों को बुलाएगी, उसके साथ बैठक करेगी, उनको समझाएगी बिल्कुल सही कार्रवाई की है और ऐसा करना चाहिए, और रियल लाइफ में भी अपन ऐसा ही करते। तो इसका आंसर क्या होगा? केवल केवल सेकंड कार्रवाई, केवल सेकंड कार्रवाई कथन का अनुसरण कर रही है। कथन का अनुसरण कर रही, ये आपका उत्तर हो जाएगा। फिर अगले सवाल पे चलते हैं। देखिए सवाल, कथन क्या कह रहा है? इस वर्ष कई यात्री ट्रेनों में, यानी एक तो होती है सामान जिसमें ढोया जाता है ऐसी ट्रेन है, और एक यात्री ट्रेन जिसमें यात्रा करते, यात्री ट्रेनों में डकैत और लूटपाट की कई घटनाएँ हुई है। ध्यान से देखिए, इस वर्ष पूरे वर्ष में जितनी भी यात्री ट्रेनें चलती है उनमें डकैत और लूटपाट की कई घटनाएँ हुई है, ये आपको कथन कहा गया। अब इस कथन के अनुसार आप क्या कार्रवाई करोगे? आप यूँ समझ लीजिए आप रेलवे के कोई पदाधिकारी हो। देखिए आज एक ही दिन के अंदर आपको मैं क्या-क्या बनाता हूं। अभी आप रेलवे के पदाधिकारी हो, बड़े स्तर के पदाधिकारी हो, और ये बातें आपके सामने आई। इस वर्ष यात्री ट्रेनें जो भी चल रही है उसमें डकैत और लूटपाट की कई घटनाएं हुई है। अब आप इस पर कार्रवाई चेक करें। देखिए, रेलवे प्राधिकरण को तुरंत सभी यात्री ट्रेनों में, जितनी भी यात्री ट्रेनें चलती है उन सब में प्रत्येक डिब्बे में एक पुलिसकर्मी तैनात करना चाहिए। आप मुझे बताइए कि इस जैसे भारत पूरे देश की मैं बात करता हूं, तो इस देश में कितनी सारी यात्री ट्रेनें चलती और उसके प्रत्येक डिब्बे में एक ट्रेन के कितने डिब्बे होंगे, और प्रत्येक डिब्बे में अपन एक अगर पुलिसकर्मी तैनात कर देंगे तो भारत की पुलिस तो सारे यहाँ डिब्बों में यहाँ तैनात हो जाएगी, फिर और कहीं नहीं चाहिए क्या? तो ऐसा रियल लाइफ में पॉसिबल है जी नहीं। हाँ, आप ये कह सकते हो कि प्रत्येक ट्रेन में, प्रत्येक रेल के अंदर, प्रत्येक ट्रेन में दो या तीन पुलिसकर्मी तैनात कर दिए जाए। हाँ, यहाँ तक तो बात ठीक थी, लेकिन एक रेल के अंदर अगर साठ डिब्बे तो वहां साठ पुलिसकर्मी आपको तैनात करने पड़ेंगे। तो ऐसा री, रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं है, इसलिए ऐसी कार्रवाई अपन नहीं कर सकते। दूसरी देखिए, ट्रेन से यात्रा करने वाले यात्रियों को डकैतों और लुटेरों से निपटने के बारे में प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए।
क्या बात कर रहा है, समझ में आई आपके? यानी वो कह रहा है जितने भी यात्री जो यात्रा कर रहे हैं उससे पहले उनको एक ट्रेनिंग दी जाए कि डकैतों और या उस जो लुटेरे और डकैत हैं उनसे निपटा कैसे जाए, इसके लिए आपको एक जो यात्रा है, यात्रा करने से पहले आपको एक ट्रेनिंग दी जाए। पॉसिबल है ऐसा? यानी जो भी यात्रा करेगा, जिसको जैसे आधा घंटा की यात्रा करनी है तो उसको पहले उसके लिए ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, फिर यात्रा करेगा। तो वास्तविक जीवन के अंदर ऐसा पॉसिबल नहीं। तो इसके दूसरे उपाय किए जा सकते हैं। ये उपाय, ये कार्यवाही इतनी इम्पोर्टेंट नहीं लग रही। ठीक है भाइयों, तो ये दोनों की दोनों कार्यवाही क्या होगी, अनुसरण, कथन का अनुसरण नहीं कर रही। कथन में कहा गया कि एक साल के अंदर, एक पूरे वर्ष के अंदर ये घटनाएँ हुई है। तो इसके दूसरे बहुत सारे उपाय है जो किए जा सकते हैं, लेकिन ये जो दो उपाय है ये इनका अनुसरण नहीं करती है। तो क्या हो जाएगा, ना तो पहली और ना तो दूसरी कार्यवाही कार्यवाही अनुसरण करती है। ये आपका उत्तर हो जाएगा। फिर चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपको कह रहा है कथन, पाकिस्तान अपना शत्रु देश आ गया भाइयों, पाकिस्तान के तीर्थ यात्री ठंडे हो जाओ। पाकिस्तान कहते ही हमें भी पता है आपका दिमाग गर्म हो गया होगा, शत्रु देश है, लेकिन वो बात कर रहा है पाकिस्तान के तीर्थ यात्रियों की। तीर्थ यात्रियों के साथ थोड़ा सा अच्छा व्यवहार कर लीजिए। तीर्थ यात्री अजमेर शरीफ बहुत ही अच्छी जगह है, बहुत ही धार्मिक और अच्छी जगह है राजस्थान में। अजमेर शरीफ के उर्स में भाग लेंगे, बहुत अच्छी बात है। पाकिस्तान के तीर्थ यात्री हैं, आप एक हिसाब से देख सकते हैं कि हमारे शत्रु देश के लोग हैं तो कोई भी गलत कदम उठा सकते। लेकिन अभी आप इस हिसाब से सोचोगे कि पाकिस्तान के तीर्थ यात्री है तो ऐसा अपन इनके गलत भाव से नहीं सोचेंगे। और उसके बाद देखिए वो अजमेर शरीफ कितनी पवित्र जगह पर आ रहे हैं, तो अपन कह सकते हैं कि कुछ नेगेटिव भाव आपके, नकारात्मक भाव आपके दिमाग में नहीं आना चाहिए। अब आप कार्यवाही क्या करोगे? देखिए, सरकार को सीमा पर कड़ी सुरक्षा करनी चाहिए। अब ये यहाँ शत्रुता नहीं दिखेगी, अब कड़ी सुरक्षा हर देश का खुद का एक नियम होता है, उसके अकॉर्डिंग वो करेगा। यानी सरकार को सीमा पर कड़ी सुरक्षा करनी चाहिए और उसको वास्तविक रूप से देखा जाए तो भी करनी चाहिए। ये बिल्कुल सही कार्रवाई, इससे इनको कोई नुकसान नहीं होगा। ठीक है भाइयों, तो अगला देखिए, तीर्थ यात्रियों के लिए सरकार को रहने अलग व्यवस्था करनी चाहिए। बिल्कुल सही कह रहा है, यानी एक दूसरे देश के, आप यूँ समझ लीजिए मेहमान आए, अतिथि देवो भव, क्या पढ़े हैं अपन, अतिथि देवो भव। एक दूसरे देश से मेहमान आए, वो तीर्थ यात्री है, तो भारत का भी एक फर्ज बनता है कि उनके रहने के लिए अलग एक व्यवस्था कर दी जाए। अब ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस व्यवस्था के अंदर रहे या फिर कहीं बाहर किसी होटल वगैरह में रुके, वो तो उनके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन भारत का भी एक फर्ज बनता है कि एक तीर्थ यात्री दूसरे देश के मेहमान अपने यहाँ आए हैं तो उनके लिए एक अलग से व्यवस्था करनी चाहिए। बहुत ही अच्छा भाव है और बहुत ही अच्छी कार्यवाही है। तो आपका उत्तर क्या होगा? दोनों कार्यवाही, बोथ आर राइट, दोनों, पहली व दूसरी दोनों कार्यवाही कथन का, दिए गए कथन का अनुसरण कर रही है या करती है, अनुसरण करती है। ये आपका उत्तर हो जाएगा। कर लोगे दोस्तों? अगला सवाल देखिए। अगला सवाल है, एक भारी ट्रक, ट्रक से समझते हो, एक भारी ट्रक मुख्य सड़क के बीचों बीच, जो मुख्य सड़क है उसके बीचों बीच उलट गया, या आप यूँ कह सकते हो पलट गया, और अधिकांश सड़क को, यानी सड़क के अधिकांश भाग को रोक दिया उसने, ठीक है, और जिससे भारी ट्रैफिक जाम लग गया। ट्रैफिक जाम सड़क पर लगना ही है और ऐसा लग गया। अब ये कथन में कहा गया, आप यूँ समझ लीजिए आप ट्रैफिक पदाधिकारी हो, आपके लिए एक और नई पोस्ट, आपको क्या बना दिया अब मैंने, ट्रैफिक पदाधिकारी। अब आप देखिए, एक भारी ट्रक था जो मुख्य सड़क के बीचों बीच उलट गया और अधिकांश सड़क के सड़क के अधिकांश भाग को उसने रोक दिया, और जिसकी वजह से क्या हुआ, भारी ट्रैफिक जाम लग गया। अब आप ट्रैफिक पदाधिकारी हो, आप क्या-क्या कार्यवाही कर सकते हो, क्या-क्या करोगे। देखिए, ट्रैफिक को दूसरी सड़कों की तरफ से भेजने के लिए ट्रैफिक विभाग को तत्काल अपने कार्मिक तैनात करने चाहिए। यानी उस सड़क पे तो जाम लग गया, अब वहाँ से कोई दूसरी सड़क, बाईपास कोई सड़क निकल रही हो तो अपने विभाग के, विभाग को तत्काल अपने कार्मिक वहाँ भेजने चाहिए, ताकि वो बताए कि इस रास्ते से आप, इस सड़क से आप आगे निकल सकते हो। ऐसा भी किया जा सकता है।
दूसरी, अभी मैं इसको बता नहीं रहा, आप सोच लेना क्या आंसर है, मैं दूसरी कार्यवाही पढ़ रहा हूं। ट्रक को हटाने और सड़क को साफ करने के लिए ट्रैफिक विभाग को तत्काल लोग और उपकरण भेजने चाहिए। वो कह रहा है कि ट्रैफिक विभाग जो है उसको वो सड़क को साफ करने के लिए और ट्रक वगैरह उनको हटाने के लिए तत्काल रूप से, तत्काल इमीडिएटली, तत्काल लोग और उपकरण भेजने चाहिए। अब आप देखिए, आपको लग रहा होगा ये भी कार्यवाही ठीक है, मैं भी कोई गलत भाव से नहीं कह रहा और कठोर कार्यवाही भी नहीं है, ऐसा भी करना चाहिए, और वो कह रहा है ऐसा भी करना चाहिए। लेकिन इस कार्यवाहियों के अंदर देखिए यहां वर्ड क्या यूज हुआ, तत्काल, यानी तत्काल मतलब तुरंत, उसी समय ऐसा करना चाहिए। और यहां भी वो क्या कह रहा है, तत्काल, यानी उसी समय ऐसा करना चाहिए। अब तत्काल तो आप एक ही डिसीजन लोगे, एक ही कार्यवाही करोगे, दोनों कार्यवाही दोनों सही है, एक भी कार्यवाही गलत नहीं है, लेकिन दोनों एक ही समय में करना संभव है? जी नहीं। वो ये इसको भी तत्काल करने के लिए कह रहा है और इसको भी कह रहा है तत्काल, ऐसा नहीं होगा। किसी एक कार्यवाही को पहले कर दो और फिर उस दूसरी कार्यवाही को आप कर सकते हो। तो यहाँ आइदर और वाली कंडीशन आ जाती है, क्या, या तो पहली या दूसरी कार्यवाही किए गए कथन का, किए गए कथन का अनुसरण करती है। अब देखिए दोस्तों, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अब यहां पर आपको क्या पता लगा, कार्यवाही तो दोनों सही है और दोनों करनी चाहिए, लेकिन ये कार्यवाही भी वो तत्काल करने के लिए कह रहा है और दूसरी कार्यवाही भी तत्काल करने के लिए कह रहा है, इसलिए एक ही समय में केवल एक ही कार्यवाही तो हो पाएगी, दोनों कार्यवाही अमल में लाना है और पॉसिबल भी है, लेकिन पहले एक करेंगे, ये करेंगे तो ये बाद में करेंगे, और ये अगर तत्काल करेंगे तो ये बाद में करेंगे, तो क्या हो जाएगा, आइदर और वाली कंडीशन। ठीक है, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, लगभग 30% से 40% बच्चे जिनका स्कूल में नाम लिखा हुआ है किसी दिन अनुपस्थित रहते हैं। अब देखिए मैं आपको क्या बना देता हूं, यहाँ एक विद्यालय, एक स्कूल का प्रधानाचार्य आपको बना दिया गया।
एक विद्यालय के आप प्रधानाचार्य हो, उस विद्यालय के अंदर लगभग 30 परसेंट से लेकर 30 परसेंट से लेकर 40 प्रतिशत बच्चे क्या हो गए, इनका स्कूल में नाम भी लिखा हुआ है, किसी एक दिन, किसी एक पर्टिकुलर दिन की बात कर रहा है, किसी दिन अनुपस्थित रहते हैं। अब आप प्रधानाचार्य हो, एक दिन ऐसा इतने बच्चे अगर एब्सेंट रहते हैं, अनुपस्थित रहते हैं, तो आप क्या कार्यवाही करोगे? और अपना इन कार्यवाही को चेक कर रहे हैं, ये क्या क्या कार्यवाही कर रहा है। पहली कार्यवाही क्या कर रहा है, और अधिक स्कूल शुरू करने चाहिए कह रहा है। यानी 30 से 40 परसेंट बच्चे किसी दिन एब्सेंट रहे, अनुपस्थित रहे, स्कूल नहीं आए, और ये कह रहा है कि और अधिक स्कूल शुरू करने चाहिए। क्या इससे कोई लेना देना है इस कार्रवाई का? तो मैंने आपको कहा था प्रॉपरली रिलेटेड होना चाहिए। सातवां पॉइंट आपने क्या पढ़ा था, प्रॉपरली रिलेटेड, यानी ये कार्रवाई इससे रिलेटेड है ही नहीं। यानी ये कह रहा है कि बच्चे एब्सेंट रहे हैं किसी पर्टिकुलर दिन, एक दिन, तो उस समय आप क्या कार्रवाई करोगे और ज्यादा स्कूल खोलोगे क्या? जी नहीं। फिर अगली कार्रवाई बढ़ते हैं। अगली कार्रवाई ये क्या करता है, इन अनुपस्थितियों का कारण ढूंढना चाहिए। बिल्कुल सही, जब ये अनुपस्थित रहे हैं तो आपको कारण ढूंढना चाहिए। आप प्रधानाचार्य है विद्यालय के, तो आपको कारण ढूंढना चाहिए कि अनुपस्थित रहने का कारण क्या है, उसके बाद उसके ऊपर आप अगला कदम उठाओगे। तो ये कार्रवाई आपके बिल्कुल सही है और आपको करनी चाहिए। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, केवल सेकंड कार्यवाही, केवल सेकंड कार्यवाही कथन का अनुसरण करती है, अनुसरण करती है। ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है विद्यार्थियों, फिर चलते हैं अपन अगले सवाल पर। बहुत ही आसान है, सारे सवाल हो रहे हैं आपसे। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आपको कहता है और इसका कथन दिया गया है, विवाह समारोह में बड़ी संख्या में भाग लेने आए आमंत्रित व्यक्ति विषाक्त भोजन के कारण, किसके कारण? विषाक्त भोजन के कारण बीमार पड़ गए और इलाके में स्थित कई अस्पतालों में ले जाए गए। यानी एक कोई विवाह समारोह चल रहा था जिसमें बड़ी संख्या में भाग लेने के लिए लोग आए और आमंत्रित व्यक्ति जो थे वो विषाक्त भोजन के कारण, विषाक्त भोजन के कारण बीमार पड़े और इलाके में स्थित कई अस्पतालों में ले जाए गए।
अब आप इस पर क्या कार्यवाही देखोगे? देखिए, पहली कार्यवाही ये क्या कर रहा है, सरकार को अगली सूचना तक, यानी सरकार को अगली सूचना जो भी आए तब तक ऐसे कार्यक्रमों पर रोक लगा देनी चाहिए। यानी मैंने आपको क्या कहा था, जो भी सवाल आए उसको हमें रियल लाइफ से, वास्तविक जीवन से जोड़ के देखना। जैसे वास्तव में ये कोई शादी समारोह हो रहा था और वहां पर बड़ी संख्या में लोग आए और वहां हो सकता है विषाक्त भोजन बना हो या फिर किसी वजह से विषाक्त हो गया हो भोजन और लोगों ने इसको खा लिया, बीमार पड़ गई और उनको पास के किसी हॉस्पिटल्स वगैरह थे ले जाया गया। अब आप क्या करोगे? ये कार्यवाही सही है क्या? सरकार को अगली सूचना जब तक नहीं मिले तब तक ऐसे कार्यक्रमों पर रोक लगा देनी चाहिए, यानी पॉसिबल है? आप कहोगे कि ये विवाह समारोह के अंदर ऐसा हुआ, जितने भी विवाह है अगली सूचना मिले तब तक सारे विवाह रोक दो, ये पॉसिबल नहीं, अपन ऐसा नहीं कर सकते। इसके लिए और कई उपाय है और कई कार्यवाही है, ऐसा अपन कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं कर सकते क्या आ, मतलब सरकार को अगली सूचना तक ऐसे सभी कार्यक्रम रोक देने चाहिए, ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि सारे विवाह आप नहीं रोक सकते तब तक। क्या पता एक साल तक कोई कार्यवाही नहीं हो, तब तक एक साल तक सारे विवाह रोक दोगे? जी नहीं, ऐसा नहीं करोगे। तो ये जो कार्यवाही है ये कार्यवाही गलत है, अनुसरण कथन का नहीं कर रही है। अगली देखिए, सरकार को स्थानीय अस्पतालों को सलाह देनी चाहिए कि प्रभावित लोगों को सबसे अच्छी सेवाएं दें। बिल्कुल सही कार्यवाही है। अब लोग बीमार पड़े हैं तो ये कार्रवाई तो आप करोगे और आपको करनी भी चाहिए कि प्रभावित लोग उस बीमारी से जो बीमार हुए हैं, प्रभावित लोग हैं, वो सबसे अच्छी सेवाएं उनको दी जाए। ये कार्रवाई बहुत अच्छी है, इससे किसी का नुकसान भी नहीं होगा और ये कार्रवाई कथन का भी अनुसरण कर रही है। तो आपका उत्तर हो जाएगा केवल सेकंड कार्यवाही, केवल सेकंड कार्यवाही कथन का अनुसरण कर रही है, कथन का सही अनुसरण कर रही है या करती है, ये आपका उत्तर हो जाएगा। तो प्यारे विद्यार्थियों देखिए, बहुत ही साधारण सवाल है और बहुत ही आसानी से आपसे सोल्व भी हो रहे हैं। फिर चलते हैं अपन अगले सवाल पर। अगला सवाल ये रहा आपके बोर्ड के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर, और अगला सवाल में कथन दिया गया है शॉर्ट सर्किट के डर से। ध्यान से देखिए, एक एक शब्द को तोल तोल कर पढ़िए। शॉर्ट सर्किट के डर से।
शहर के एक स्कूल इमारत से निकलने के प्रयास में मची भगदड़, भगदड़ मच गई यहाँ, कम से कम पाँच विद्यार्थियों की मृत्यु हो गई। यानी शॉर्ट सर्किट हुआ, उस शॉर्ट सर्किट के डर से भागे और शहर के एक स्कूल इमारत से बाहर निकल रहे थे, सारे एक साथ बाहर निकलने की कोशिश करी और उसके उस मची भगदड़ के अंदर क्या हो गया, पाँच, कम से कम पाँच विद्यार्थियों की मृत्यु हो गई। अब देखिए, अब इसके ऊपर जो कार्यवाही हो रही है, कौन सी कार्यवाही सही है और कौन सी होनी चाहिए वास्तव में। देखिए पहली कार्यवाही यहाँ क्या कह रही है, स्कूल के प्रधानाचार्य को तुरंत गिरफ्तार किया जाना चाहिए। आपने कथन ध्यान से पढ़ा, कथन में देखिए समस्या क्या है, आपको समस्या ढूंढनी है पहले, पहले आपको उस कथन के अंदर दी गई समस्या ढूंढनी आनी चाहिए। यानी वो कह रहा है शॉर्ट सर्किट हुआ है शहर के एक स्कूल इमारत से। अब शॉर्ट सर्किट तो कहीं भी हो जाए, शॉर्ट सर्किट हुआ, उसमें प्रिंसिपल जो था इसको प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्य की यहाँ पर क्या गलती, शॉर्ट सर्किट तो हर जगह होते, क्या उनको गिरफ्तार कर देना चाहिए? जिसके घर में भी शॉर्ट सर्किट हो उसको गिरफ्तार कर दो। देखिए समस्या ये नहीं थी शॉर्ट सर्किट स्कूल में हुआ, उसके बाद देखिए मची भगदड़ मच गई बाहर निकलने के प्रयास में, और उस भगदड़ मची उस वजह से कम से कम पाँच विद्यार्थियों की मृत्यु हुई है। तो आप ये कह सकते हो, ये कार्रवाई नहीं कह सकते क्योंकि शॉर्ट सर्किट किसी प्रधानाचार्य ने ना जानबूझकर करवाया है और ये कार्यवाही करनी बिल्कुल ही गलत साबित होगी। किसी स्कूल के प्रधानाचार्य को तुरंत गिरफ्तार किया जाना चाहिए, ऐसा आप नहीं करोगे। कार्यवाही कठोर नहीं होनी चाहिए, मैंने शुरुआत में आपको बोला था। तो आपका क्या हो जाएगा, ये कार्यवाही, पहली कार्यवाही वो कथन के अनुसार अनुसरण नहीं करती है। दूसरी देखिए, सरकार को स्थायी रूप से स्कूल बंद करने के तुरंत आदेश देने चाहिए। अब शॉर्ट सर्किट तो प्रधानाचार्य ने करवाई नहीं या स्कूल की तरफ से करवाई नहीं गई। अब अगर ऐसा हो गया कि स्कूल को बंद कर दिया जाए स्थायी रूप से, क्या हो जाएगा, जैसे किसी घर के अंदर, आपके घर के अंदर शॉर्ट सर्किट हो गया, आपका घर बंद कर दें। अरे शॉर्ट सर्किट हुआ है ना तो उसने जानबूझ के किया, तो आप स्थायी रूप से उस विद्यालय को बंद नहीं कर सकते। ऐसे बड़ी-बड़ी कई कंपनियाँ वगैरह होती है, उसमें शॉर्ट सर्किट हो गई तो उसके लिए दूसरे उपाय बहुत किए जा सकते। आप एकदम से उस कंपनी को, उस विद्यालय को आप स्थायी रूप से बंद नहीं कर सकते। ठीक है भाइयों, ठीक है दोस्तों, तो ये आपके भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगी, ये भी अनुसरण नहीं कर रही है। आप उस स्कूल को स्थायी रूप से बंद नहीं कर सकते। तो इसका भी उत्तर क्या होगा कि पहली और दूसरी दोनों कार्यवाही अनुसरण नहीं कर रही है, यानी न तो पहली और न तो दूसरी। आपका उत्तर होगा न तो पहली और न ही दूसरी कार्यवाही कथन का अनुसरण करती है, अनुसरण करती। ठीक है विद्यार्थियों, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा। फिर अपन चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल ये रहा स्क्रीन पर। अगला सवाल आपको क्या कहता है? केंद्रीय उड्डयन व पर्यटन मंत्रालय ने इस दशक के अंत में, दशक दस साल का अंतराल, दस वर्षों का, दशक के अंत तक पर्यटन से जो आमदनी वो कितनी? दस हजार रुपए करोड़, दस हजार करोड़ रुपए, कितने रुपए? दस हजार करोड़ का वार्षिक लक्ष्य निर्धारित किया है। अब आप देखिए, जैसे आप किसी भी परीक्षा, कोई भी परीक्षा देते हो, प्रतियोगी की परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो, तो उस प्रतियोगी की परीक्षा के अंदर जैसे आपने एक कोई टेस्ट है, टेस्ट सीरीज आपने ज्वाइन कर ली, एक टेस्ट के अंदर आपको 50 में से पहले टेस्ट में जैसे 25 नंबर आ गए, तो अगले टेस्ट में आप क्या करोगे, 20 का टारगेट रखोगे, सर अगले टेस्ट में 50 में से तो पक्के लेके आऊँगा। जी नहीं, 25 आप लेके आए तो आपका क्या रहेगा लक्ष्य कि अगले टेस्ट में मैं 28 लाऊं, 50 में से 30 अंक लेके आऊं। तो इस तरह से आप बढ़ाकर लक्ष्य रखोगे। तो उसने जो अगले दशक में जो दशक के अंत तक जो लक्ष्य रखा है वो दस हजार करोड़ रुपए रखा है। अब देखिए इसमें कार्यवाही क्या करोगे आप। पहली कार्यवाही कह रही है और अधिक व नए पर्यटन स्थलों को विकसित करने की आवश्यकता है। इसमें आपको कथन में कहीं कहा गया कि पर्यटन स्थल जो है उनकी कमी के कारण, उनकी कमी के कारण पहले रुपए कम हुए, आमदनी कम हुई, अब आमदनी बढ़ानी है तो पर्यटन स्थल अपन बढ़ाएँगे। उसमें कहीं भी पर्यटन स्थल की कमी बताई गई है? जी नहीं। मैंने कहा था प्रॉपरली रिलेटेड होना चाहिए, ऐसे नहीं मर्जी से आप ऐसे हजारों और खोल दो, खोल दोगे ये पर्यटन स्थल, तो उससे क्या हो जाएगा, आमदनी जो होनी थी उससे ज्यादा तो नुकसान हो जाएगा। आप लगा लोगे पैसे तो आमदनी कहाँ से हो? आपको इसके लिए जो जितनी बड़ी समस्या है उसके अकॉर्डिंग बैलेंस्ड आपको कार्यवाही करनी है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, तो ये आप कार्यवाही नहीं करोगे, आप इतने नए पर्यटन स्थलों में बहुत सारा पैसा खर्च होता है, तो ये ठीक नहीं है कार्यवाही। फिर अगली में चलते हैं। दूसरी कार्यवाही आपको कहती है विदेशी पर्यटकों को आकर्षित कर लक्ष्य पूरा करने के लिए आकर्षक योजनाओं का मंत्रालय को शुभारंभ करना चाहिए। जी बिल्कुल, अगर आपको आमदनी बढ़ानी है तो ये मंत्रालय के पास ये जो पर्यटन स्थल ये पहले भी थे, अब उसी से आमदनी आपको बढ़ानी है तो आपको आकर्षक योजनाएँ तो लानी ही पड़ेगी जिससे तो आमदनी बढ़ेगी। तो ये बिल्कुल सही कार्यवाही है और ये आपको करनी चाहिए। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? केवल सेकंड, केवल सेकंड कार्यवाही कथन का अनुसरण करती है, ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है विद्यार्थियों, फिर चलते हैं अपन अगले सवाल पे। अगला सवाल आपके ये रहा। अगला सवाल आपके क्या कह रहा है? हाँ, ध्यान से पढ़िए। यूरेनियम खदान के पास, कौन सी खदान? यूरेनियम खदान की बात कर रहा। यूरेनियम खदान के पास रेडियोधर्मी कचरे, रेडियोधर्मी कचरे के संपर्क में आने के कारण बड़ी संख्या में आदिवासी निवासी विभिन्न बीमारियों से पीड़ित हो गए। अब इसमें आप समस्या ढूंढिए, यूरेनियम खदान समस्या है कि नहीं? उसने कहा यूरेनियम खदान के पास रेडियोधर्मी कचरा जो है, रेडियोधर्मी कचरा है, उसके संपर्क में आने के कारण, उसके संपर्क में आने के कारण बड़ी संख्या में आदिवासी निवासी विभिन्न बीमारियों से पीड़ित। यानी समस्या यहाँ पर क्या है? आदिवासी बीमार हो गए, ये समस्या है। अब देखिए कार्यवाही क्या करनी चाहिए। पहली कार्यवाही, सरकार को खदान को तुरंत बंद करना चाहिए। अब देखिए अगर ऐसा करेंगे, खदान है, हर खदान के पास ऐसी कंडीशन होगी, सारी खदान बंद कर दोगे तो इनसे लेन देन बहुत ज़्यादा होता है, राजस्व बहुत ज़्यादा प्राप्त होता है, क्या हो जाएगा? घाटे में चले, सारी खदानें बंद कर देंगे। अब इस यूरेनियम से कितनी इनकम होती है देश को वो तो आपको पता ही होगा। तो इन खदानों को इसके लिए अपन बंद नहीं कर सकते, इसके अलावा और उपाय कई है। आप ऐसा कर सकते हो, आप ये नहीं कर सकते क्या कि इस खदान को ही बंद कर दे, तो ये आपकी गलत कार्यवाही है, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए।
फिर अगली कार्रवाई देखिए, संपर्क से बचाने के लिए सरकार को तुरंत कदम उठाने चाहिए। हाँ, ये आप कर सकते हो कि उसके संपर्क में आदिवासी नहीं आए, ऐसा कुछ उपाय करने चाहिए और ये बिल्कुल ठीक लग रही है। संपर्क से बचाने के लिए सरकार को तुरंत कदम उठाने चाहिए, ये बिल्कुल ठीक कार्रवाई लग रही। फिर अगला, आदिवासियों का सुरक्षित स्थान पर पुनर्वास किया जाना चाहिए। हाँ, अब उनकी जिंदगी भी है जरूरी। हाँ, अपन ये नहीं कर सकते कि खदान सारी बंद कर दो, खदानें बंद नहीं हो सकती। आप ये कर सकते हो उन आदिवासियों को किसी दूसरी जगह जहाँ उनके रेडिएशन नहीं पहुँच रहे हैं, आप उस जगह उनका पुनर्वास करवा सकते हो। ये भी बहुत ही अच्छी बात है कार्रवाई। तो दो कार्रवाई, केवल सेकंड और थर्ड, ये अनुसरण, कथन का अनुसरण करती, ये आपका उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए। हाँ, ये दस सवाल थे आपके पास और आपने इन सवालों को बहुत अच्छे से समझा और आसानी से आपसे हर एक सवाल हो भी रहा था। तो इस प्रकार इसको एक बार और वापस पढ़िए। फिर भी अगर आपको किसी भी किसी सवाल के अंदर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको अगर मुसीबत आ जाए, प्रॉब्लम आ जाए, दिक्कत खड़ी हो जाए, तो आप कमेंट करके मेरे को पूछ सकते हैं, मैसेज करके मेरे को पूछ सकते हैं, आपके हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। आज के लिए केवल इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।